Hi friends, welcome to Alpana's cooking style. आज हमने बनाया masala pasta. ये masala pasta बहुत ही टेस्टी है और बनाना भी आसान है, कोई भी इसे बना सकता है और जल्दी ही बन जाता है। तो आप ज़रूर इसे एक बार घर पर ट्राई कीजिए। तो आइए देखते हैं इसे हम कैसे बनाया। मैंने यहाँ पे 200 ग्राम Pasta लिया और कुछ बीन्स, गाजर, capsicum, दो प्याज, दो टमाटर और थोड़ा सा लहसुन। इसे हम बारीक करके काट लेंगे। कढ़ाई में पानी बॉईल हो रहा है। अब इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून नमक और इसे थोड़ा मिला देते हैं। और आप डालेंगे इसमें Pasta और इसे हम बॉईल करेंगे। मैंने Pasta को 10 मिनट ढककर बॉईल किया क्योंकि ये बॉईल होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब हम ढक्कन निकाल के चेक कर लेते हैं। ये Pasta बॉईल हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम एक teaspoon तेल ताकि ये Pasta एक दूसरे से ना चिपके और इसे थोड़ा सा मिला देते हैं। अब ये Pasta को हम स्टेन कर लेंगे। मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया। अब इस कढ़ाई में हम तीन tablespoon तेल डाल देंगे और अब डाल देते हैं काटी हुई लहसुन और हरी मिर्ची। ये हल्का से फ्राई होने के बाद डाल देंगे काटी हुई गाजर, बीन्स और प्याज। ये हम पहले डाल रहे हैं, टमाटर और capsicum हम बाद में डालेंगे। ये हल्का से सॉफ्ट होने तक हम ढककर इसे दो मिनट कुक करेंगे। ये सॉफ्ट हो चुका है। आप डाल देंगे capsicum और टमाटर। इसे भी हम सारे सब्जी का साथ मिला लेते हैं और आप डाल देंगे हाफ teaspoon नमक और नमक डाल के थोड़ा अच्छी तरह मिला लेंगे और इसे ढककर और दो मिनट कुक करेंगे ताकि जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। दो मिनट कुक हो चुका है। अब ढक्कन निकाल के थोड़ा से अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं सारे सब्जी को और आप डाल देंगे इसमें एक teaspoon Kashmiri लाल मिर्च। आपका पास अगर Kashmiri लाल मिर्च नहीं है तो नॉर्मल लाल मिर्च डालें, लेकिन हाफ teaspoon. और डाल देते हैं दो tablespoon tomato ketchup ताकि ये जो Kashmiri लाल मिर्च डाला इसका साथ अच्छी तरह बैलेंस बनेगा। और इसे डाल के मैं मिला लेती हूँ।
अभी डाल देंगे बॉईल किया हुआ Pasta. ये Pasta अब सारे मसाला के साथ अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अभी डालेंगे हाफ teaspoon नमक। नमक पहले भी हाफ teaspoon डाला था, नमक हमेशा आपके टेस्ट अनुसार डालें। और अब डाल देंगे इसका ऊपर थोड़ी सी ग्रेट किया हुआ चीज़। ये चीज़ हमने थोड़ी सी डाला, अगर आपका चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा करके डालिए। ये थोड़ी सी चीज़ डालने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और डाल देता है हाफ teaspoon garam masala. आपका पास Pasta मसाला है तो वो डालिए, पर garam masala से भी बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है ये Pasta. और इसका ऊपर डाल देता है half teaspoon chilli flakes. Chilli flakes आप अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक अच्छा फ्लेवर देता है, इसलिए हमने chilli flakes डाला। और ये Pasta अब सारे मसाला के साथ हम अच्छी तरह मिक्स कर देते हैं। ये देखिए हमारा कलरफुल चटपटी Pasta रेडी हो गया। अब गैस को ऑफ कर देते हैं और इसे गर्मा-गर्म हम प्लेट में सर्व कर लेंगे। I hope आपको ये चटपटी कलरफुल Pasta बहुत ही पसंद आए और ये रेसिपी अच्छा लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरी एक ही चैनल पे आपको अलग-अलग रेसिपी मिलेगा। आप सब खुश रहे, फिर मिलेंगे और एक नया रेसिपी के साथ। Take care.